नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। आपके साथ मैं हूं आपका astrofriend santosh santoshi. आज नए दिन की शुरुआत, अमावस्या तिथि, आज पितरों के लिए विशेष उपाय हम बताएंगे राशिगत तरीके से। हर राशि वाले आज ज्ञात अज्ञात अपने पितरों की शांति के लिए क्या कर सकते हैं। अगर अब तक नहीं किए थे, किसी कारणवश आपका पितृ शांति का कार्य रह गया था, तो आज का दिन इसके लिए सबसे अनुकूल है। इसके बाद एक वर्ष के लिए हमारे पितर आशीर्वाद, श्राप जो भी अपने आपके अनुसार, जो आपके कर्मों के अनुसार जो वो दे करके जाना चाहेंगे चले जाएंगे। तो आज पितरों को हम एक बार याद करते हैं अपनी आत्मा से, आत्मा से। ओम सर्वपितृदेवेभ्यो नमः। सबसे पहले आइए जानते हैं आज का पंचांग।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
आश्विन अमावस्या, सर्वपितृ अमावस्या कहते हैं। आज चंद्रमा सिंह राशि में ग्यारह इक्कीस तक सुबह, इसके बाद कन्या राशि में प्रवेश। नक्षत्र आज का उत्तरा है, योग रहेगा शुभ। तदनुसार दिनांक 25 सितंबर दिन रविवार। राहु काल शाम साढ़े चार से छः और गुलिक काल दोपहर तीन से साढ़े चार। राहु काल में नए और शुभ काम के लिए शास्त्र मना कर देते हैं। गुलिक काल में आप कर सकते हैं जो भी आपको नया और शुभ काम करना है। मेष से लेकर मीन तक अब आइए जानते हैं आज की दिव्य भविष्यवाणी। मेष राशि, पढ़ाई के लिए आज आप जो विचार किए थे उसके अनुसार कदम बढ़ा सकते हैं। शिक्षा आपकी पूरी रहेगी। व्यापारिक नुकसान की भरपाई हो जाएगी। बिजनेस में किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए नया अनुकूल माहौल देगा। प्राइवेट सेक्टर में शुभता बनी रहेगी। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को लेकर के सजग रहने की आवश्यकता है। गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ समस्याएं हो सकती हैं। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा रहेगा। पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल अच्छा बैठेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लेकिन लव लाइफ की स्थिति को लेकर के आज हम आपको सजग करते हैं, यहाँ समस्याएं हो सकती हैं। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो मेष वालों को आज स्वास्थ्य में कुछ न कुछ इशू, परेशानी हो सकती है, खासतौर पर पाचन तंत्र को लेकर। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर आज किसी ज़रूरतमंद को कुछ खाने की वस्तु देना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? चंचलता नहीं दिखानी है। शुभ रंग गुलाबी, भाग्य प्रतिशत पचपन।
वृषभ राशि, काम आपका बन जाएगा, पढ़ाई में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। व्यापार के लिए थोड़ा सा नुकसान हो सकता है, रिस्क लेना भारी पड़ेगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत अनुकूल है, मुश्किलों का हल निकलेगा। सरकारी क्षेत्र को लेकर के सजग रहना है। दाम्पत्य जीवन में पत्नी के बीच आपके साथ आज तालमेल की थोड़ी सी कमी तो दिखाई देती है। लव लाइफ बहुत अनुकूल है, स्थितियां आपके पक्ष में है, हर प्रकार से शुभता रहेगी। स्वास्थ्य के मामले में पेट, लीवर की समस्या दो तीन चीज़ों की ज़्यादा है। क्या उपाय करना है अगर आपकी राशि वृषभ है? वृषभ राशि वालों को किसी ज़रूरतमंद को कुछ खाने के लिए देना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? आज अपने राज किसी को बताने नहीं है। शुभ रंग आपके लिए ग्रे, भाग्य प्रतिशत छप्पन। मिथुन राशि 25 सितंबर, पढ़ाई बहुत अच्छी है, शिक्षा में सुधार है, व्यापार अच्छा रहेगा, बिजनेस में हर प्रकार की शुभता है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अनुकूलता देगा। सरकारी क्षेत्र में तनाव से मुक्ति मिलेगी। दाम्पत्य जीवन अनुकूल रहेगा, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल अच्छा बैठ जाएगा। लव लाइफ की स्थिति को लेकर सजग रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में किडनी और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि मिथुन है? प्रयोग के तौर पर किसी छोटी बच्ची को आज कुछ टॉफ़ी चॉकलेट दे दीजिएगा। क्या नहीं करना है? आज तनाव नहीं लेना है। शुभ रंग ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत अड़सठ, सिक्सटी एट। कर्क राशि, परिस्थितियां आपके पक्ष में है, पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे, शिक्षा में सुधार होगा, व्यापार में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी, बिजनेस हर प्रकार से शुभ चलेगा। प्राइवेट सेक्टर को लेकर के आपको खूब सावधान रहने की आवश्यकता है। सरकारी क्षेत्र में मुश्किलें आ सकती हैं। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी और बच्चों के साथ तालमेल बैठेगा। लव लाइफ को लेकर के सजग रहने की आवश्यकता है, यहाँ पर मुश्किल बढ़ सकती है। स्वास्थ्य के मामले में कर्क वालों को किडनी और लीवर की समस्या हो सकती है। क्या प्रयोग कर सकते हैं? आज का दिन बेहतर करने के लिए अपने कंठ पर हल्दी का तिलक लगा लीजिएगा कर्क वाले। क्या नहीं करना है? आज लंबी यात्रा पश्चिम दिशा की नहीं करना है। शुभ रंग आपके लिए नीला, भाग्य प्रतिशत बासठ। सिंह राशि 25 सितंबर, पढ़ाई में पूर्णता है, शिक्षा में सुधार है, किसी तरह की समस्या नहीं। व्यापार अनुकूल है, रुके कार्य गतिमान होंगे, मुश्किलों का हल निकलेगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए नए रास्ते खोलेगा, चिंताओं से बाहर निकलेंगे। सरकारी क्षेत्र में आई बाधाएं दूर होंगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी और बच्चों के साथ तालमेल बैठ जाएगा। आज ससुराल से रिश्ता मधुर होगा। लव लाइफ को लेकर के सजग रहना है। आज विवाह की चर्चा टाल देंगे तो बेहतर है, नए प्रपोजल टाल देंगे तो बेहतर है। स्वास्थ्य के मामले में सिंह राशि वालों को पेट, किडनी और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या प्रयोग करना है अगर आपकी राशि सिंह है? ओम हंग हनुमतये नमः। ग्यारह बार इस मंत्र का जाप करिएगा। क्या नहीं करना है? जल्दीबाजी में फैसला नहीं लेना है। बादामी रंग शुभ है, बावन प्रतिशत का भाग्य है। कन्या राशि, पढ़ाई में पूर्णता है, शिक्षा की स्थिति हर तरह से सुधर रही है। व्यापार अच्छा चलेगा, रुके कार्य गतिमान होंगे। प्राइवेट सेक्टर वालों को थोड़ा सावधान रहने की आवश्यकता है, चिंताएं बढ़ सकती हैं। सरकारी क्षेत्र में किसी तरह की दिक्कत नहीं होगी, गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए शुभ रहेगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल अच्छा बैठ रहा है, एक दूसरे को सपोर्ट भी कर रहे हैं। लव लाइफ में आज की स्थिति को लेकर के देखा जाए तो थोड़ा सा सजग मैं करूंगा और ख़ास तौर पे वाणी से संबंधित दोष आपका बढ़ सकता है। स्वास्थ्य के मामले में पेट और किडनी की समस्या से साथ साथ आज कहीं चोट चपेट की संभावना है। क्या प्रयोग करना चाहिए? पीपल के नीचे की मिट्टी लेकर तिलक करना है। कन्या राशि के लिए स्लेटी रंग शुभ है आज, पचास प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। तुला, दिव्य समय है, शिक्षा में सुधार हो रहा है, किसी तरह की दिक्कत नहीं है। व्यापार अच्छा चलेगा, अनुकूलता बनी रहेगी। प्राइवेट सेक्टर के लिए आप कुछ बड़ा कर लेंगे। सरकारी क्षेत्र आपके लिए सुधार दे रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर में अवसर अच्छे मिलेंगे। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, हर प्रकार की शुभता रहेगी, लाभ होता जाएगा। लव लाइफ को लेकर के सजग रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो तुला राशि वालों को आज माइग्रेन, डाइजेशन की दिक्कत और हार्ट की प्रॉब्लम हो सकती है, ब्लड प्रेशर। क्या उपाय करना चाहिए? आज हल्दी का तिलक अपने नाभि पर लगा लीजिएगा। क्या नहीं करना है? झूठ नहीं बोलना है। बैंगनी रंग शुभ है, तिहत्तर प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। बात कर लेते हैं अब वृश्चिक राशि की। पढ़ाई के लिए हर संभव आप प्रयास जो करेंगे वो सफलता मिल जाएगी। शिक्षा में किसी तरह का दोष दुराव नहीं है। व्यापार अच्छा चल रहा है, बिजनेस में भी शुभता बनी हुई है। प्राइवेट सेक्टर में कुछ तनाव हो सकता है, प्राइवेट सेक्टर को लेकर सजग रखने की आवश्यकता है। सरकारी क्षेत्र दिव्य है, गवर्नमेंट सेक्टर में लाभ होगा, हर कदम पर शुभता है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल बैठेगा, सपोर्ट मिलेगा। लव लाइफ आपके लिए अनुकूल है, किसी तरह की चिंता नहीं है। स्वास्थ्य के मामले में आँख और पेट की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि वृश्चिक है? आज किसी पौधे के नीचे एक घी का दीपक प्रज्वलित करना है। क्या नहीं करना है? जल्दीबाजी में कोई फैसला नहीं लेना है। शुभ रंग पीला, भाग्य प्रतिशत छाछठ।
धनु राशि, शिक्षा अच्छी रहेगी, पढ़ाई में शुभता बनी हुई है, व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। प्राइवेट सेक्टर को लेकर के आपको सजग रहने की आवश्यकता है। सरकारी क्षेत्र आप पर थोड़ा सा नुकसान दे सकता है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल अच्छा बैठेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ की स्थिति में कुछ तनाव बढ़ सकता है, सोच समझकर फैसला लीजिएगा। स्वास्थ्य के मामले में धनु राशि वालों को आज स्किन प्रॉब्लम, बुखार, जुकाम की शिकायत हो सकती है। प्रयोग क्या करना है? गुलाब जल अपने ऊपर छिड़क लीजिएगा। क्या नहीं करना है? चंचलता नहीं दिखानी। गुलाबी रंग शुभ है, इकसठ प्रतिशत का भाग्य है। मकर राशि, पढ़ाई पूर्ण है, शिक्षा में आज बम बम स्थिति रहेगी। व्यापार को लेकर के कोई चिंता की आवश्यकता ही नहीं है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अनुकूल अवसर दे रहा है। सरकारी क्षेत्र में उलझन बढ़ सकती है, गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर सावधान रहे। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल बैठेगा। लव लाइफ में कुछ माइनस प्लस था, लेकिन शाम होते होते सब बैलेंस हो जाएगा। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि मकर है? मकर वालों को आज प्रयोग के तौर पर गुड़ और रोटी किसी को खिला दीजिएगा, ना कोई मिले तो जानवर को भी दे सकते हैं। क्या नहीं करना है? आज काला रंग नहीं पहनना है, सफ़ेद रंग की शुभता है, पचास प्रतिशत का भाग्य आपके साथ। कुंभ राशि, पढ़ाई आपके लिए बहुत अनुकूल है, शिक्षा में किसी तरह का दोष नहीं। व्यापार अच्छा चल रहा है, बिजनेस में रुके कार्य गतिमान होंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए नया अवसर देगा, मुश्किलों का हल निकलेगा। सरकारी क्षेत्र में उलझनों से बाहर निकलेंगे, चिंताओं से बाहर निकलेंगे। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, बच्चों के साथ कहीं घूमने टहलने का कार्यक्रम बनेगा। लव लाइफ को लेकर के आज सावधान रहिएगा, किसी बाहरी तत्व का हस्तक्षेप परेशान कर सकता है। स्वास्थ्य के मामले में कुंभ राशि वालों को आज किडनी, माइन और माइग्रेन और आंख की समस्या हो सकती है। प्रयोग के तौर पर आज का दिन बेहतर करने के लिए शहद का तिलक अपने कंठ पे लगाइएगा। क्या नहीं करना है? आज चंचलता नहीं दिखानी है। शुभ रंग नीला, भाग्य प्रतिशत पचपन। मीन राशि, पढ़ाई अच्छी चलेगी, शिक्षा में सुधार होगा, व्यापार में अनुकूलता रहेगी, रुके कार्य गतिमान होंगे। प्राइवेट सेक्टर कुछ मुश्किल देगा, जिसको लेकर सजग रहने की आवश्यकता है। सरकारी क्षेत्र आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, चिंताओं से बाहर निकलेंगे। दाम्पत्य जीवन में शुभता रहेगी। लव लाइफ आपके लिए उलझन पैदा करेगा। स्वास्थ्य के मामले में गला और आंख की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है आज? आज दूर्वा अपने सर से तीन बार उल्टा वार कर कहीं फेंक दीजिएगा। क्या नहीं करना है? आज दूसरों से उम्मीद नहीं करनी। हरा रंग शुभ है, चौवन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। राशियों का हाल जाना आप जान लेते हैं फटाफट। 25 सितंबर का आज का भाग्याक्षर। मेष व अक्षर वृषप्पा, मिथुन सा अक्षर कर्क ना, सिंह ग अक्षर कन्या खा, तुला ता अक्षर वृश्चिक या, धनु ब अक्षर मकर जा, कुंभ रा अक्षर मीन छ।
आज की सक्सेस की। लाल धागा किसी पौधे के नीचे रख दीजिएगा। जिसका आज जन्मदिन है 25 सितंबर को, हर शाम एक दीपक तुलसी के नीचे जलाएं। और जिसकी आज मैरिज एनिवर्सरी है, एक माला गायत्री मंत्र का जाप करके किसी ज़रूरतमंद को अन्न का दान पति पत्नी मिलकर करें। ये हो गई बात। तो 26 तारीख नवरात्रि से आप हमसे GHAZIABAD मिल सकते हैं। मिलने के लिए जो नंबर चल रहा है उस पर आप तुरंत व्हाट्सएप कर लीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया, अपना बहुत ख्याल रखें, हंसते रहें, खिलखिलाते रहें और मुस्कुराते रहें। नमस्कार, श्री राधे।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य संतोष संतोषी जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।